हेलो दोस्तों, welcome to your life booster channel. दोस्तों, ur life booster channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप जापान की कार निर्माता कंपनी honda india के साथ बिज़नेस कर सकते हैं, कैसे आप होंडा कार के डीलर बन सकते हैं। दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए देखते रहिए ur life booster. दोस्तों, अगर आपने हमारा channel your life booster channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए। यह बिल्कुल ही फ्री है ताकि आपको आने वाले नए नए वीडियोज़ के बारे में जानकारी और अपडेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, जानते हैं कि कैसे आप कार कंपनी के डीलर बन सकते हैं। दोस्तों, जापान की कार निर्माता कंपनी honda india लिमिटेड आपको बिज़नेस का मौका दे रही है। कंपनी देश के प्रमुख शहरों में डीलर अपॉइंट करने जा रही है। आपके लिए बिज़नेस का मौका है। कंपनी छोटे शहरों में डीलर बनाने की तैयारी कर रही है। होंडा मार्च 2018 तक देश भर में अपने डीलर नेटवर्क को एक्सटेंड करेगी। मार्च 2018 तक डीलर नेटवर्क की संख्या 370-380 के आसपास की जाने की योजना है। अभी कंपनी के पास 325 डीलर का नेटवर्क है। डीलरशिप कैसे मिलेगी? दोस्तों, जानते हैं कि डीलरशिप कैसे मिलेगी। Website Honda car dot Honda car India dot com पर जाकर आप अपनी आईडी बना सकते हैं। आप लोकेशन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जिसके बाद आप ऑनलाइन और हार्ड कॉपी पर आवेदन भी कर सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी को आप dealer underscore development at the rate Honda car India dot com जो स्क्रीन पर सामने दिया गया है पर भेज सकते हैं। वहीं आप ऑफलाइन आवेदन को कंपनी के रजिस्टर्ड पते पर भेज सकते हैं, जो कि आप कंपनी की वेबसाइट पर जाकर कंपनी के एड्रेसेस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि डीलर बनने के लिए क्या रिक्वायरमेंट है। कंपनी सबसे पहले यह देखने की कोशिश करती है कि जिस एरिया में आपने डीलरशिप के लिए अप्लाई किया है, क्या वहाँ पर कंपनी के लिए डीलरशिप की संभावनाएँ हैं, जिसने अप्लाई किया है उसकी फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, परख के बाद ही कंपनी डीलरशिप देती है। जिस साइट पर आप डीलरशिप खोलना चाहते हैं उसकी फ़ोटोग्राफ के अलावा साइट की फुल डिटेल, वहाँ दूसरे कौन से डीलर हैं, कंपनी को अपनी फाइनेंशियल डिटेल डालनी होती है। यदि आपका कोई करंट कारोबार है तो आपको उसकी डिटेल और अपनी संपत्ति और आपकी कोई अगर देनदारियाँ हैं तो उसकी डिटेल भी इस पर डालनी होती है। कार कंपनी की डीलरशिप के लिए अप्रोक्सीमेटली तीन से पाँच करोड़ रुपए की रकम की रिक्वायरमेंट होती है। इसके साथ ही ज़मीन के साथ सर्विस सेंटर आदि के लिए स्पेस होना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के पास ज़मीन है तो उसे डीलरशिप के लिए अप्रोक्सीमेटली तीन चार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। ज़मीन नहीं होने पर इन्वेस्टमेंट बढ़ जाता है, जो कि लोकेशन टू लोकेशन वेरी करता है और कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आप और भी कोई इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो आप W W W dot Honda car India dot com की वेबसाइट पर जाकर पूरी डिटेल देख सकते हैं और इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो कि कंपनी की वेबसाइट पर आपको फ़ोन नंबर मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको आइडिया अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही आने वाले वीडियोज़ के बारे में जानकारी और अपडेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, bye, good luck, take care, अपना ख्याल रखिए और मिलेंगे एक नए आइडिया के साथ।